हेलो गाइस, RACEVA ACADEMY पे आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है। BEE के लेक्चर बहुत आगे बढ़ चुके हैं, एग्जाम भी आपके आने वाले हैं, इसलिए अपने पढ़ाई पे पूरा तन मन धन तीनों लगा दीजिए, रात और दिन एक कर दीजिए, क्योंकि पढ़ाई जो है इस टाइम नहीं करेंगे तो एग्जाम में नंबर्स नहीं आने वाले, इतना जान लीजिएगा। इस टाइम आपको पढ़ाई बिल्कुल जोरों शोरों पर होना चाहिए। देखिए एग्जाम में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं ना, तो उसके लिए कुछ अपने लिए नियम बनाइए कि आपको पढ़ना कैसे है। आपको नंबर जैसे लाने हैं तो नंबर लाने के लिए आपको लिखना कैसे, कॉपी कैसे लिखा जाता है, ये भी आपके पास होना चाहिए। देखिए BTEUP बोर्ड में क्या है कि BTEUP बोर्ड में कॉपी आप कैसे लिख रहे हैं इसके ऊपर बहुत से इंपॉर्टेंस रहता है कि आप कॉपी कैसे लिख रहे हैं, एग्जामिनर को कैसे प्रभावित कर रहे हैं, एग्जामिनर आपकी बातों को समझ पा रहा है कि नहीं समझ पा रहा है, ये सब बहुत जरूरी होता है। जैसे मान लीजिए कोई टॉपिक आ गया लिखने के लिए, सपोज दैट कोई आ गया आपके BEE में, कोई लेक्चर ही आ गया लिखने के लिए बीएच कर्व, तो आप उसको लिख कैसे रहे हैं। जैसे कि एक होता है आपका क्वेश्चन बैंक आ रहा है, आपके पास बुक भी होंगे, हम भी पढ़ा रहे हैं, तो देखिए क्या होता है, आप क्या करते हैं कि क्वेश्चन बैंक से रट लेते हैं पूरा, या फिर शरण आता है उसे रट लेते हैं, या बुक से रट लेते हैं, और फिर आप उसी लैंग्वेज को एग्जाम में लिख के आ जाते हैं। देखो बाबू क्या होता है, होता है कि जो कापी जांच करने जाता है ना वो बुड़बक नहीं है, वो भी पढ़ा लिखा इंसान है, और जब तुम जाओगे लिख के आओगे किताबी भाषा तो समझ जाएगा बच्चा किताब से रटा हुआ है। इसलिए इंजीनियरिंग में क्या होता है कि आप अपने भाषा में टूटी फूटी भाषा आपको आ रही है उसी में लिखिए, एग्जामिनर आपकी बातों को समझ जाएगा। ठीक है, आप ज्यादा से ज्यादा प्रयास करिए कि अपने भाषा में एग्जामिनर को समझाने का प्रयास करिए, और भोजपुरी नहीं, हिंदी या इंग्लिश मिक्स करके लिख सकते हैं, लेकिन अपने भाषा में उसको लिखने का प्रयास कीजिए कि ये काम ऐसे हो रहा है। ठीक है, ऐसा नहीं एकदम प्योरली वर्ड यूज करिए, अपने भाषा में लिखने का प्रयास करिए। ठीक है, चलते हैं लेक्चर पर। BEE के जो लेक्चर चल रहे हैं आपके 35 लेक्चर हो चुके हैं, BEE के 35 लेक्चर हो चुके हैं, और आपको मैंने क्या क्या पढ़ा दिया है, पिछले लेक्चर में मैंने क्या पढ़ा दिया था, जरा उस पर हम एक बार थोड़ा सा चर्चा करेंगे कि पिछले लेक्चर पर मैंने आपको क्या पढ़ा दिया था। देखिए मैंने पढ़ाया था यहां पर rise of current, rise of current in inductor, ये पढ़ा दिए थे, rise of current in inductor. क्या बताया गया था कि अगर, अगर मान लीजिए ये पढ़ा दिए थे, इसमें क्या पढ़ाए थे जरा ये याद कीजिए।
जरा याद कीजिए कि हमने कहा था कि अगर कोई इंडक्टर हो, जैसे कि एक इंडक्टर का ही रेजिस्टेंस आर हो और यहाँ पर कोई इंडक्टर हो और इसमें हमने यहाँ से एसी सप्लाई दे रखा है, ठीक है? तो मैंने कहा था ना कि इसमें जो करंट होती है, एसी करंट अगर दिया जाए, अगर इसमें एसी करंट दिया जाए तो एसी करंट हमने कहा था ग्राफ ऐसे चलेगा इसका। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक जो करंट राइज कर रहा है, यहाँ से यहाँ तक जब करंट राइज करता है तो मैंने क्या कहा था, करंट का मान बढ़ेगा तो इसमें एक ईएमएफ उत्पन्न हो जाएगा, जिसे एक धारा उत्पन्न होगी, धारा प्रेरित होगी। अब वह धारा उसी का विरोध करता है जिसके वजह से उत्पन्न हुआ है, ठीक है, उसी का विरोध करता है जिसके वजह से उत्पन्न हुआ है। तो मैंने कहा था ना, वो धारा को थोड़ा सा तिरछा कर देता है, मतलब इधर उधर कर देता है, एक मैक्सिमम मान पे नहीं पहुँचने देता है। तो जो करंट यहाँ से यहाँ राइज कर रहा था, उसी का हमने इक्वेशन निकाला था कि जो करंट है यहाँ से यहाँ तक जाने में, राइज करने में कितना टाइम लेता है, पूर्ण रूप से राइज करने में कितना टाइम लेता है, किस कौन से इक्वेशंस आते हैं। तो इक्वेशन आपको मैंने शायद निकाल के दिखाया था, याद कीजिए, आपको इक्वेशन राइज का इक्वेशन निकाले थे, जो राइज था, राइज उसका इक्वेशन आया था I इक्वल टू, मैं लिख दे रहा हूं, मैंने डेरिवेशन कर दिया था इसका, I M one minus e to the power minus T by T, capital T, इतना लिख रखा था मैंने, ये एक इक्वेशन आया हुआ था, ठीक है। देखो बाबू, पर डे पढ़ाई करोगे तब ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। जब चीजें जो जैसे किसी चीज को जब पढ़ते हैं आप लोग, तो जो पिछले वाले लेक्चर है अगर उससे संबंधित कोई चीज आपको आ रहा है तभी आगे की चीजें समझ में आएँगी, वैसे तो समझ में आएगा नहीं, इसलिए पिछले वाला जो लेक्चर है उसको आप लोग जरूर देखा कीजिए, ठीक। अब देखिए, इतना मैंने पढ़ा दिया था, I equal to I M one minus e to the power minus T by T. क्या था यहाँ पर आई, आई कौन सी वैल्यू होती है? आई को हम बोलते हैं जैसे कि और किसी निश्चित समय की करंट होती है, फिक्स करंट होती है, किसी निश्चित समय पर होती है, मतलब हम कह सकते हैं फिक्स टाइम पर, फिक्स्ड टाइम पर धारा है, ठीक है। और आईएम क्या है इसमें, आईएम क्या बाबू, तो आईएम है मैक्सिमम करंट, जितना इसमें इंडक्टर करंट को मैक्सिमम पॉइंट पे जाने देगा वह है मैक्सिमम धारा, ठीक है। और स्मॉल टी क्या है, small T is the time, और कैपिटल टी क्या है, जो कैपिटल टी है, कैपिटल टी को हम बोलते हैं टाइम कांस्टेंट। क्या बोलते हैं बाबू, टाइम कांस्टेंट, समय स्थिरांक। क्या बोलेंगे इसको, समय स्थिरांक।
ये आ जाता है कभी कभी अलग से भी कि क्या होता है समय स्थिरांक, ठीक है? तो मैं यहाँ बताऊँगा क्या होता है समय स्थिरांक। उससे पहले पहले ये देखिए, एल यहाँ पर टी का मान कितना होता है? टी का मान होता है एल बाई आर. मैंने एल बाई आर को ही तो टी रख दिया था, याद कीजिए, मैंने एल बाई आर को ही क्या रख दिया था? टी रख दिया था। ओके, इसमें हमको देखना क्या है, जरा उस पर आते हैं, देखिए ध्यान से क्या देखना है हमको। ये देखना है इसमें कि माना जैसे जैसे कि माना, ध्यान दीजिएगा, माना कि, जरा ध्यान देना यहां पर, माना कि small T is equal to capital T, मैंने मान लिया कि स्मॉल टी का मान कैपिटल टी के बराबर है, समय स्थिरांक का मान किसके बराबर है? टाइम के बराबर है, ठीक है। ये तो कांस्टेंट है, तो इसकी जो वैल्यू है वो किसके बराबर हो गया तब, तो इसके मान लीजिए समीकरण हमारा कौन सा है, एक, तब हम लिखेंगे समीकरण नंबर किससे, एक से, समीकरण नंबर एक से I इक्वल टू कितना है बाबू, I इक्वल टू है I am, यहां से e to the power minus T by T है, यही तो है, सॉरी सॉरी वन माइनस है इसमें, उल्टा मैंने लिख दिया, I am आया है one minus e to the power minus T by T आएगा। अब देखो, अब मैंने I इक्वल टू कितना आ गया, I am, ध्यान देना, I M one minus e to the power minus T by T, मतलब one minus e to the power minus small T by cap small T, क्योंकि दोनों को मैंने बराबर मान रखा है, तो कितना आ जाएगा बाबू यहां से, यहां से आ जाएगा कितना, I equal to I M one minus e to the power minus one, इतना आ जाएगा। एक काम करिए, यहां पे एक काम ये करना है कि स्मॉल I इक्वल टू हो जाएगा I am, देखो one minus one minus e to the power minus one का मतलब वन बाई ई हो जाएगा, तो यहां से मैं लिख सकता हूं वन बाई ई इतना, या I इक्वल टू होता है कितना, I M one minus one by इसका मान होता है टू पॉइंट सेवन वन एट होता है, ठीक है, चाहे सेवन टू मान सकते हैं, इतना मान सकते हैं, ठीक। ये आप लोग पढ़े होंगे, e to the power x equal to one plus नहीं होता है, वहां से ये क्वेश्चन आता है ये, ठीक है। अरे एक्स स्क्वायर बाई टू ऐसा होता है, टू लैम्डा, वहां से आया हुआ है। अरे यार पढ़े होंगे e to the power x equal to, ये पढ़े होंगे e to the power x equal to one plus x square by two factorial plus x cube by three factorial, नहीं पढ़े हो, वहां से ये चीज आता है कि अगर एक्स का मान कितना रख दिया जाए, एक रख दिया जाए, तो इसकी वैल्यू इतना आती है। ये चीज आप लोग पहले से पढ़ रखे हैं, तो मैं यहां पर उसको बताने वाला नहीं हूं, वहां से वो लिखे हुए हैं, ठीक है। जब इसको सॉल्व करेंगे आप लोग, जब इसको सॉल्व करेंगे तो I इक्वल टू आ जाएगा इस पूरे की वैल्यू 0.63 और यहां पर हो जाएगा कितना I am, या, या मैं लिख सकता हूं क्या, स्मॉल I इक्वल टू तिरसठ परसेंट ऑफ I am.
तिरसठ परसेंट ऑफ़ I am. तो क्या समझे इस इक्वेशन से आप लोग क्या समझ रहे हैं? तो देखिए इस इक्वेशन से आप क्या समझ रहे हैं हम, जो इंडक्टर जब चार्ज होता है तो इधर की तरफ़ हम लिखेंगे टाइम और ऊपर की तरफ़ लिखेंगे करंट स्मॉल आई। तो इंडक्टर अगर चार्ज हो रहा है तो धीरे धीरे चार्ज होगा, ठीक है। तो देखो धीरे धीरे चार्ज होगा तो इसको चार्ज होने में टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। और ये मान लो उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितना मिल रहा है, I am. ये उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितना मिल रहा है, I am मिल रहा है। अब देखो यहाँ पर अगर इसका तिरसठ परसेंट लिया जाए तो यहीं कहीं आएगा, यहीं कहीं आएगा कितना परसेंट, तिरसठ परसेंट, तिरसठ परसेंट, वहीं कहीं तिरसठ परसेंट आएगा। इसका मतलब जो यह स्मॉल टी इक्वल टू कौन सा होगा, कैपिटल टी। तो हम इसको कैसे डिफाइन करेंगे, तो देखो कैसे डिफाइन करेंगे। डिफाइंड समय स्थिरांक को कैसे डिफाइन करना है, समय स्थिरांक वह समय होता है जिसमें इंडक्टर अपने फुल चार्ज का तिरसठ परसेंट चार्ज हो जाता है। अगर सपोज़ दैट 100 एम्पियर तक वो धारा जा रही थी तो इस capital T equal to small T, समय स्थिरांक वह समय है जितने समय में करंट अपने मैक्सिमम वैल्यू का तिरसठ परसेंट, अगर मैक्सिमम 100 एम्पियर है तो तिरसठ एम्पियर पर पहुँच जाएगा। कहने का मतलब ये होता है, ठीक। तो इसको डिफाइन कैसे करोगे, अगर इसको आपको डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन करेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पर, लिखेंगे समय स्थिरांक या टाइम कांस्टेंट। समय स्थिरांक वह समय है, ये पूछता है जेई में भी इसमें क्वेश्चन। समय स्थिरांक वह समय है जिसमें, समय स्थिरांक वह समय है, समय ही तो है जिसमें इंडक्टर, इंडक्टर अपने मैक्सिमम धारा का, मैक्सिमम धारा का तिरसठ परसेंट चार्ज हो जाता है, चार्ज हो जाता है या अपने मैक्सिमम धारा का चार्ज हो जाता है या फिर राइज हो जाता है, राइज हो जाता है। ये पूछता है कभी कभी, जेई में आप जाएँगे तो पढ़े पूछेगा कि वो कौन सा टाइम है जितने में इतना समय तो तिरसठ परसेंट पर वो अपने मैक्सिमम धारा कितना परसेंट पहुँच जाता है। तो ये बात याद रखेंगे। ये चार्जिंग ऑफ़ इंडक्टर के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट समय स्थिरांक के बारे में बताने का मैंने प्रयास किया हुआ है। ये क्वेश्चन आता है, ओके। चलिए अब चलते हैं इसी में थोड़ा सा और देख लेते हैं। देखो थोड़ा सा और एक चीज देखेंगे, देखो अब क्या है ना कि देखो पढ़ाई जो तुम लोग ऐसा कोई नहीं, जीके और जीएस नहीं पढ़ रहे हो कि जीके जीएस तुम लोगों को रटवा दिया जाए, ऐसे ऐसे खेल कूद के यहाँ पढ़ा दिया जाए। क्या है ना बाबू कि एक बात जान लो, पढ़ाई बिना मेहनत का नहीं होने वाला है। बहुत बच्चों के माइंड में आता है कि खेलते कूदते पढ़ लेंगे, और खेलते कूदते पढ़ाई जो आप, अब हम कहेंगे नाम किसी के नहीं लेंगे, लेकिन यो क्या होता है ना कि खेलते कूदते पढ़ाई नहीं होती यार, पढ़ाई के लिए समय देना पड़ता है, समझ, समझना पड़ता है, ठीक है। ऐसे हवा में पढ़ाई नहीं होती है, इसलिए पढ़ना है तो मन से पढ़ो और ढंग से पढ़ो, मेहनत करना पड़ता है, ऐसे नहीं हो पाएगा। आप समझ रहे हैं कि अरे बहुत ऐसे मिलेंगे आपको खेल कूद के, कूद कूद के, ये कर करके, वो कर करके पढ़ा देते हैं लोग। बाबू वो सब पढ़ाई नहीं है, वो क्या है ना कि एक रटवाने का तरीका होता है, जरिया होता है, ठीक। तो थोड़ा पढ़ाई करेंगे तो उसमें समय लगेगा, मेहनत करना पड़ेगा, ठीक। आइए देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए अभी जो हम ग्राफ बनाए थे, अभी जो इक्वेशन लिखे थे, I इक्वल टू था I M one minus e to the power minus T by T, इतना था। फिर मैंने इसका ग्राफ बना रखा था, जरा देखिएगा ग्राफ मैंने बना रखा था क्या, मैंने कहा था इधर तरफ टाइम दिखा दीजिए और ऊपर की तरफ क्या दिखा दीजिए, स्मॉल आई, और जो ग्राफ हमारा जाएगा कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ठीक है। जरा एक बात करते हैं, माना जरा यहां कुछ चीज और मानते हैं, जरा ध्यान देना। माना कि, माना कि स्मॉल आई जो आप वहां लिख रखे हैं, स्मॉल आई इक्वल टू कितना लिख रखे हैं, capital I M one minus e to the power minus T by T. माना कि t equal to zero, t equal to zero का मतलब ये हुआ कि अब हम इसको चार्ज करना शुरू करते हैं। तो t इक्वल टू अगर जीरो रख दें तो क्या आएगा, देखिए जरा ध्यान से, t इक्वल टू अगर जीरो रख दिया जाए तो I इक्वल टू आ जाएगा I M one minus e to the power minus zero by T, इतना आ जाएगा, और equal to I M one minus e to the power minus zero लिख सकते हैं, ठीक है। I to the power minus zero हो चाहे प्लस जीरो हो, उसकी वैल्यू होती है एक, तो मैं इसको लिख सकता हूं कितना, I M one minus one, one minus one. इसका मतलब यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं, I equal to I M I into zero, I equal to कितना आ गया, जीरो। इसका मतलब इसका ग्राफ कहां से स्टार्ट होगा, जीरो से। अगर टाइम जीरो है तो करंट भी क्या रहेगा, जीरो रहेगा, समझे ना। मतलब इस स्टार्टिंग टाइम में इंडक्टर कुछ भी चार्ज नहीं रहने वाला है, इसका मतलब ये होता है। चलो सेकंड कंडीशन, एक और कंडीशन मान लो कि मान लेते हैं t इक्वल टू इनफाइनाइट, अनंत समय बाद की बात मैं कर रहा हूं, समय बहुत ज्यादा हो तो उस समय की बात कर रहा हूं। तो I इक्वल टू कितना आ जाएगा, I इक्वल टू आएगा I M one minus e to the power minus T by T, इतना लिख लीजिए। यहां से जाएगा कितना, I M one minus e to the power minus infinite by T.
ठीक है? अब उसका मतलब क्या आ जाएगा? इसका मतलब ये हो जाएगा I am, देख लो I M one minus one by e to the power infinite. अगर इनफाइनाइट तो e to the power infinite की वैल्यू भी कितना हो जाएगा इसका? इस पूरे का वैल्यू इनफाइनाइट हो जाएगा। वन बाई इनफाइनाइट कितना होता है? बताओ। One minus one by infinite की वैल्यू ज़ीरो होती है तो कितना आ जाएगा? I am. मतलब क्या समझे? इसमें समझ, समझेंगे आप लोग कि धारा का जो मैक्सिमम मान होता है, धारा का जो मैक्सिमम मान होता है, उसको अपने मैक्सिमम मान पे पहुँचने में कितना समय लगता है? इनफाइनाइट समय लगता है। देखो, धारा की वैल्यू जब मैक्सिमम कब आएगी? जब समय कितना रख रहे हैं? इनफाइनाइट। मतलब इनफाइनाइट समय बाद करंट अपने मैक्सिमम मान पर पहुंचेगा। ओके, तो ये आपको याद रखना है। ये आपको याद रखना है, किसमें याद रखना है? तो ये आप याद रखेंगे राइज ऑफ़ इंडक्टर। ठीक है, इतना नहीं लिखेंगे, लेकिन आप इतना लिखेंगे तो और अच्छे मार्क्स आएँगे आपके। तो अगर समय आपको ज्यादा मिले तो इतना लिखिए, या नहीं तो डायरेक्ट आप इसको ऐसे ग्राफ से दिखा सकते हैं इसको एग्जाम में। ओके, तो ये सब चीजें याद रखिएगा। इंडक्टर में in I equal to infinite समय बाद ही धारा अपने मैक्सिमम मान पे पहुँचता है। ओके, तो ये सब चीजें इंडक्टर के लिए होती है। चलिए अगला टॉपिक चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। जो उस दिन पढ़े थे वही आज भी है, जो उस दिन पढ़े थे वही हम आज भी पढ़ेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं। चलिए जरा ध्यान दीजिए, आज हम पढ़ेंगे, उस दिन राइज पढ़े थे, आज पढ़े थे decay, decay of current, decay of current किसमें? इन इंडक्टर। इंडक्टर में देखेंगे कि जो करंट है वो कैसे डीके करता है। डीके का मतलब क्या होता है, जरा इसके बारे में जान लीजिए कि डीके क्यों कह रहे हैं। डीके मतलब हुआ डाउन, डाउन होना। जैसे मैंने कहा था कि अगर कोई, अगर कोई इंडक्टर है, अगर कोई इंडक्टर है तो जब इसमें धारा देते हैं ना हम लोग, अभी बताए थे आपसे, जैसे धारा देते हैं, ऐसी धारा हम देते हैं, ऐसे ऐसे देते हैं, तो इसके बाद की बात मैं कर रहा हूं कि जब धारा यहां से डीके कर रही है, उसको डीके, तो होता क्या है, जब इंडक्टर में धारा जाएगा तो इसमें एक ईएमएफ प्रेरित होगा, इसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होगा जो धारा का विरोध करेगा और उसकी वैल्यू घटा देगा। तो मैंने क्या कहा था, जो करंट है वो उस तरह ना जाकर ऐसे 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 आता है, तो उसी को बढ़ा रहे हैं कि यहां से डीके होने में वो कितना टाइम लेगा, यही आपको इक्वेशन निकालना है उसका डीके होने में, लो होने में। ओके, तो देखिए जरा ध्यान से, जो हम बनाए थे वही बात यहां भी हम करेंगे, जो वहां पर आप लोग बनाए थे वही चीज यहां भी है। जैसे अभी इंडक्टर चार्ज था, अभी इंडक्टर चार्ज था, अच्छा इसको मिटा दें, आ, बस समझ गए होंगे, क्योंकि इसके आगे थोड़ा सा पढ़ाना है, तो हम चाहते हैं कि जगह हमारे पास पर्याप्त हो तो आप भी अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसे हमारे पास मान लीजिए कि एक इंडक्टर था, उसी का रेजिस्टेंस था यहाँ पर आर, और ये इंडक्टर था हमारे पास, ठीक बाबू, ये इंडक्टर था। अब इसको सप्लाई मत दीजिए, अब ये जो चार्ज है उसको डिस्चार्ज कीजिए। जब इंडक्टर को हम डिस्चार्ज करेंगे तो जो यहाँ बैटरी लगी थी ना वहां पर, अच्छा जो हम सप्लाई दे रहे थे एसी सप्लाई, बैटरी नहीं एसी सप्लाई, बैटरी मैंने गलत बोल दिया, एसी सप्लाई जो लगाए थे उसको हटा के यहाँ पर शॉर्ट कर दीजिए। जब शॉर्ट करेंगे तो जो चार्ज था वो डिस्चार्ज होगा अपने आप में। जब डिस्चार्ज होगा तब की बात किया जाए तो मान लेते हैं यहाँ का वोल्टेज V है और यहाँ का वोल्टेज V1 है और यहाँ का वोल्टेज V2 है। जब डिस्चार्ज होगा तो करंट फ्लो होगी इसमें, आई रेजिस्टेंस के थ्रू वो क्या कर देगा, अपने आप को डिस्चार्ज कर देगा, ठीक है। तो देखो यह आर है और ये एल है। तो इसके बारे में बता चुके हैं आपको, जो V1 की वैल्यू होगी V1 equal to I into R होगा, ठीक है, और जो V2 की वैल्यू होगी वो होगा L I into D I by D T. ये पढ़ा चुके हैं, ठीक है, पहले भी पढ़ाए थे इसको। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, अगर ऐसा है तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, जो हमने सप्लाई वोल्टेज दिया हो कितने भागों में बटा हुआ है, दो भागों में, तो मतलब V equal to मैं लिख सकता हूं V1 plus V2, मैं इतना लिख सकता हूं। इसी इक्वेशन पर हम आगे बढ़ेंगे, जरा ध्यान दीजिएगा। तो बात यहां पे आ रही है कि यहां पर तो शॉर्ट सर्किट है, तो यहां का वोल्टेज जीरो हो जाएगा, तो V को जीरो रख दीजिए। पिछली बार वहां पर सोर्स लगा था इसलिए जीरो नहीं किया गया था, आज सोर्स नहीं लगा है तो जीरो कर दीजिए। तो देखिए अगर मैं यहां पे बात करूं तो यहां पे मैं जीरो कर दूंगा, तो जीरो इक्वल टू कितना आ जाएगा, V1 प्लस कितना आ गया V2, V1 plus V2। अब देखिए V1 का मान लिख सकते हैं, V1 का मान IR और V2 का मान L I into D I by कितना लिख सकते हैं, dt लिख सकते हैं। ये किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। एक काम करिए, I R को एक तरफ लाइए, तो I R को एक तरफ लाइए, चाहे उसको तरफ, मतलब दोनों साइड में इधर उधर कर दीजिए, तो हो जाएगा माइनस आई इंटू कितना हो जाएगा आर इक्वल टू कितना आ जाएगा एल आई इंटू आ जाएगा D I by D T. इतना ही तो आएगा, देख लीजिए इतना ही तो आएगा, ठीक है, इतना आएगा। एक काम करिए, आई वाले भाग को एक तरफ लाइए और सबको एक तरफ ला जाइए। तो देखिए यहां पर आई है, यहां पर आई है, तो आप लिखेंगे डी आई बाई आई, इसको ऐसे लिखिए, देखो डी आई बाई आई कर दो equal to D I by I एक तरफ कर दिया तो ये इधर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं कितना लिख सकता हूं, माइनस माइनस आई उधर चला गया, इधर कौन आ गया, डी टी आ गया और ये नीचे आ जाएगा, तो आर बाई एल माइनस कितना आ जाएगा, आर बाई कितना आ जाएगा एल, देख लो R by L into कितना आ जाएगा डी टी, इंटू कितना आ जाएगा D T okay इतना आ जाएगा। ठीक है, अब सेम टू सेम वही भाग। दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का समाकलन करिए, इंटीग्रेशन कीजिए। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, ठीक है, क्या आ जाएगा देख लो। डी आई बाई कितना था बाबू इधर? D I by I equal to कितना था? Minus R by L D T. दोनों पक्षों का इंटीग्रेशन कर दीजिए। दोनों पक्षों का क्या करिए? इंटीग्रेशन। तो दोनों पक्षों का जब इंटीग्रेशन करोगे तो देखो क्या आएगा, इसका तो कितना हो जाएगा? Log I equal to base E है, इक्वल टू इसका कितना हो जाएगा? Minus minus R by L, और कुछ नहीं तो टी आई कांस्टेंट आ जाएगा कौन सा? के। इतनी वैल्यू आ जाएगी। अब फिर वही काम कर दीजिए, यहाँ पर लॉग इतना लिख लीजिए, लॉग I इक्वल टू मैं लिख सकता हूं इसको, इसको, इसको मैं लिख सकता हूं minus T divide by L by R, आप प्लस कितना लिख दीजिए, के लिख दीजिए। और आप जानते हैं इसको हम बोलते हैं कैपिटल टी, तो माइनस टी बाई कितना हो जाएगा कैपिटल टी, आप प्लस कितना हो जाएगा के लॉग स्मॉल आई। समीकरण नंबर कौन सा मान लीजिए एक, जहां लिख भी दीजिएगा, जहां कैपिटल टी बराबर क्या है एल बाई आर, मैंने इसको एल बाई आर को क्या मान रखा है टी, ये पहले भी मान रखे थे, जो इसे मान रहे हैं उसके पहले वाले में भी इसको मान रखे थे, इतना आ जाएगा। ठीक, अब एक काम करिए, अब हम के का मान ज्ञात करेंगे। के का मान जैसे वहां ज्ञात किए थे वैसे यहां पर ज्ञात करेंगे। के का मान ज्ञात करने पर देखिए के का मान कैसे ज्ञात करेंगे, जैसे वहां पर t इक्वल टू जीरो रख दिए थे और के का मान ज्ञात कर रहे थे, यहां भी t इक्वल टू जीरो रख दीजिए और के का मान ज्ञात करिए। तो यहां पर भी हम क्या करेंगे कि स्मॉल टी इक्वल टू क्या रख दीजिए जीरो, ठीक है, स्मॉल टी इक्वल टू जीरो रखेंगे तो ध्यान रखिए इस डीके है ना, डीके का मतलब क्या हुआ कि जो करंट है देखिए यहां तक तो राइज हुआ था, अब इसके बाद डीके करेगी तो t इक्वल टू जीरो यहां से लिया जाएगा, ठीक है। तो t इक्वल टू जीरो पर स्मॉल आई किसके बराबर था, कैपिटल आई के चाहे I am के बराबर था, चाहे कैपिटल आई मान सकते हैं आप, इसको स्मॉल आई को कितना मान लीजिए कैपिटल I am भी मान सकते, चलो I am मान लो, क्या दिक्कत है, चलो I am मान लो, ठीक है। मतलब अपने मैक्सिमम मान पे था वो, टी इक्वल टू जीरो पर डीके हो रहा है, राइज के लिए टी इक्वल टू जीरो पर आई जीरो था, लेकिन टी इक्वल टू जीरो पर आई कितना है, मैक्सिमम है डीके में। तो अब यही काम, के का मान, के का मान समीकरण एक में रखने पर।
समीकरण एक में रखने पर, ठीक है? पूरा कैलकुलेशन है इसमें, डेरिवेशनल पार्ट है। देखो इस जो यहाँ पर के का मान, सॉरी अभी के निकला ही नहीं ना, ओ सॉरी अभी तो के निकला ही नहीं। चलिए ये देखिए इतना आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, log small i equal to कितना था, log small i equal to कितना है, minus T by capital T plus log plus कितना है के, ठीक है। अब टी इक्वल टू ज़ीरो पर आई कितना, I am, तो यहाँ पर हो जाएगा लॉग आई कितना हो जाएगा, I am के बराबर, ये हो जाएगा minus zero by capital T plus K, तो के का मान कितना आ गया बाबू, log of I am, के का मान इतना आ जाएगा। अरे टी इक्वल टू ज़ीरो पर I equal to I M रख लो, उसी क्वेश्चन में रखोगे तो वही तो आएगा के का मान। अब रखो, अब हम क्या करेंगे, के का मान किसमें रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर। अब समीकरण एक में रखिए के का मान, इसमें जब के का मान रखेंगे तो कितना आएगा, log small i equal to, देखो अब यहाँ पर log small i equal to minus T by T तो पहले से था, तो हो जाएगा कितना, minus T by capital T plus K का मान कितना निकाल लिए, लॉग एम, तो के का मान कितना यहाँ पर लिख लोगे, लॉग I am, यही आएगा। अब इसको इधर लेके चले आओ तो कितना आ जाएगा, लॉग आई डिवाइड बाई, ओ कहीं गलत हो रहा है भाई आज, देखो ध्यान से, हाँ कौन ले जाएंगे, देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, log small i minus log I M equal to minus T by कितना आ जाएगा, कैपिटल टी। ये आप जानते हैं log A minus log B का मान कितना होता है, लॉग ए बाई बी, तो लॉग कितना लिख सकते हैं, स्मॉल आई बटा I M equal to minus T by T. अच्छा है टी बाई टी को मैं इतना लिख दे रहा हूं, जैसे पहले लिखा था वैसे आज भी लिखूंगा। मैं इसको लिख सकता हूं लॉग कितना लिख सकते हैं, लॉग ई बेस ई, ठीक है, to the power minus T by T. क्यों लिख दिए, क्योंकि इस ये आगे आ जाएगा यहां से, तो लॉग ई बेस ई का मान एक होता है तो वैल्यू वही रह जाएगी। पढ़ा भी रखें इसको, पिछले वाला में सेम टू सेम है। अब क्या करेंगे, अब आप क्या करिए, एंटी लॉग लीजिए, anti log both side, anti log both side. आज का टॉपिक थोड़ा टफ है। एंटी लॉग बोथ साइड, दोनों साइड दोनों साइड का एंटी लॉग लीजिए तो क्या आ जाएगा बाबू, आई बाई कितना आ जाएगा, I am equal to log इधर से भी हट जाएगा, e to the power minus T by T, तो I am को उधर लेके चले जाइए तो कितना आ जाएगा, आई इक्वल टू आ जाएगा I am E to the power minus T by T. यही आपको प्रूव करना रहता है, ठीक है बाबू। इसी को आपको एग्जाम में यहीं तक प्रूव करिए, या और करना चाहते हैं तो और थोड़ा आगे बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। तो देखो पिछले वाले में क्या था, वन माइनस आया था, इसमें कितना आया है, I equal to I am आया हुआ है, ये ध्यान देना है। थोड़ा टफ हो गया क्या? टफ नहीं, डेरिवेशन पार्ट ज्यादा है इसमें, थोड़ा ध्यान रखिएगा, ऐसे आपको डेरिवेशन करना है। पिछला जो पढ़ाया तो वही है, दूसरा नहीं है, लेकिन डेरिवेशन थोड़ा ऐसे करना है, डेरिवेशन ध्यान रखना है आपको। ओके चलिए देखिए, I equal to I M E to the power minus T by T. थोड़ा यहां पर भी एक काम करते हैं, माना जो आप पहले माने थे वही मान लेते हैं। माना कि t इक्वल टू जीरो पर, t इक्वल टू जीरो पर अगर रखा जाए तो i का मान कितना आ जाएगा, i इक्वल टू कितना आएगा, I M one minus e to the power minus zero by T, यही तो आएगा, कितना आएगा। और फिर इसका वैल्यू कितना आ जाएगा देख लो, I इक्वल टू हो जाएगा I M one minus e to the power इतना वन आएगा, और e to the power zero चाहे माइनस जीरो का मान एक होता है, तो कितना आ जाएगा बाबू, I इक्वल टू, नहीं नहीं कुछ गलत हो रहा है क्या, मैंने फार्मूला ही गलत लिख दिया है, फार्मूला वन माइनस इसका नहीं है ना, I am है, इसका फार्मूला ही गलत लिख दिया गया यहाँ पर, इसलिए गलत आ रहा था। देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, I इक्वल टू कितना आ जाएगा, I M E to the power minus T by T, T equal to zero रखो तो I इक्वल टू कितना आ जाएगा, I M E to the power minus zero by T, इसका मान एक होता है तो I इक्वल टू कितना आ जाएगा, I am, मतलब टी इक्वल टू जीरो पर आई की वैल्यू कितनी आ रही है, I am, इसका मतलब ग्राफ कहां से स्टार्ट होगा, मैक्सिमम से स्टार्ट होगा। अगला कंडीशन, अब टी इक्वल टू एक बार क्या रखिए, इनफाइनाइट रखिए, तो टी इक्वल टू इनफाइनाइट रखेंगे तब जाके करंट जीरो आ जाएगा। कैसे देख लो, I इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ से, I इक्वल टू आएगा I M E to the power minus infinite by T, तो वन बाई इनफाइनाइट आ जाएगा, कितना आ जाएगा, I am, डायरेक्ट लिख दे रहे हैं, e to the power infinite आ जाएगा। आई इसका मान कितना होता है, जीरो होता है, मतलब आई बराबर क्या आ जाएगा, जीरो। आई बराबर क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है, इतना आ जाएगा। तो क्या समझे थोड़ा देख लीजिए, और मैं बड़ा कर दूंगा, पहले ध्यान दीजिएगा। इसका मतलब ये होता है कि जो इसका ग्राफ बनेगा, देखिए, इसका मतलब जो है, इसका ग्राफ बनेगा, वो कैसा बनेगा? देखिए, इसका जो ग्राफ बनेगा, यहाँ से ऊपर की तरफ़ करंट, इधर की तरफ़ टाइम। तो देखो, क्या आया था? T is equal to zero पर आई का मान I am आया था और t is equal to infinite पर I equal to zero आ गया था। इसका मतलब ग्राफ जो होगा ऐसे चलेगा इसका। ठीक है, इसको डिस्चार्ज होने में कितना टाइम लगेगा? इनफाइनाइट टाइम लगेगा। और एक इसका है, एक डीके का है, एक डिस्चार्जिंग का है। और चार्ज होने वाला ग्राफ ऐसे चल रहा था। ये कौन सा है? राइज का ग्राफ है। तो दोनों का ग्राफ बनाएँगे तो ऐसे बन जाएगा इसका। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। ओके, चलिए अब इसको आप चाहें तो नोट कर लीजिएगा। ठीक है, ये याद रखना है कि इसका राइज और डीके ग्राफ ऐसे बनेगा, राइज ऐसे होता है, डीके ऐसे होता है। ठीक, इस प्रकार इंडक्टर का चार्जिंग और डिस्चार्जिंग क्या हो गया, खत्म हो गया। जरा ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा टफ, टफ नहीं है, क्या है कि इसको भाई थोड़ा सा मेहनत से पढ़ना पड़ेगा आपको, कैलकुलेशन ज्यादा है। चलिए अगला टॉपिक चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला टॉपिक चलते हैं। अब ये टॉपिक जो टफ था वो थोड़ा खत्म हुआ, अब चलते हैं मेन टॉपिक पर। मेन टॉपिक मतलब वो भी इंपॉर्टेंट था, लेकिन थोड़ा सा मैं कहूँगा कि वो 50% इंपॉर्टेंट था डीके और राइज। अब चलते हैं जो 90% इंपॉर्टेंट है, इसको लिखिए Eddy current, very very important. Heading क्या रहेगा हमारा? Eddy current, eddy current. Okay, eddy current Hindi बोलते हैं भंवर धारा। कौन धारा बोलते हैं? भंवर धारा। ओके, अब देखो Eddy Current होता क्या है, पहले इसके बारे में जानो कि Eddy Current होता क्या है। देखो Eddy Current को समझने से पहले तुम लोग ये जानते हो कि भंवर क्या होता है। भंवर जैसे कि पानी में भंवर बनता है, आप देखे होंगे पानी में, चाहे गिलास में एक गिलास आप चाहें तो इसी में गिलास को ले लीजिए और गिलास में पानी ले लीजिए। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास कोई गिलास है, ठीक है, ऐसे, अच्छा बाल्टी है, आप बाल्टी भी यूज कर सकते हैं, और इसमें पानी ले लीजिए और पानी को आप ऐसे ऐसे घुमा दीजिए, देखिएगा एक उसमें भंवर बन जाएगा। ऐसे जो पानी होगा उसमें ऐसे भंवर बन जाता है, देखिएगा नहीं, हाथ से ऐसे कर दीजिए तो उसमें एक भंवर बन जाता है, तो इसको आप लोग भंवर बोलते हैं। अरे यार भंवर। इंग्लिश में इसी को एडी बोलते हैं यार, और कुछ नहीं, इंग्लिश में इसी को एडी बोला जाता है। जैसे कि तुम लोग ये छोड़ो जब छोटे रहा हो, छोटे क्या, इस समय भी हम लोग जाते हैं नहाने के लिए तो जब गए होगे नहाने के लिए जो नहर होता है, उसमें जब नहाने के लिए जाते हैं देखते हैं कहीं कहीं पानी ऐसे ऐसे घूमता है, चाहे नदी में ऐसे ऐसे पानी कहीं घूमता है तो उसको हम बोलते हैं भंवर। तुम लोग भी भंवर बोलते हो, दूसरा को थोड़ा बोलते हो भंवर, लेकिन उसी को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, एडी। तो मतलब यह जो करंट आपको दिखाई दे रहा है, नाम लिखा Eddy Current, इसका मतलब यह भी जो करंट है वो भंवर की तरह घूमेगा, इसीलिए इसका नाम है Eddy Current. ओके, जैसे कि देख लीजिए, जैसे कि आप लोग शायद, जैसे कि देखो, चलो यहाँ ध्यान दो, ये देख रहे होगा तुम लोगों को दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि हम लोग भी, आप लोग क्या, हम लोग भी जब जाते थे इसमें, और बड़ा कर दें, चलो थोड़ा बड़ा ही कर दिए। अब देखो, जैसे कोई नदी है, नदी में भी चाहे नदी हो चाहे नहर हो, तो यहाँ पर देखना ऐसे ऐसे घूमता है पानी, ठीक। तो जब पानी यहाँ पर जब घूमेगा, जैसे कि पानी जो यहाँ पर घूम रहा है, देखो जो पानी यहाँ पर ऐसे ऐसे घूम रहा है ना, ऐसे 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 घूम रहा है, तो यहाँ पर जो चक्कर बनाता है ना, इसी को तो हम बोलते हैं भंवर। इसी को बोलते हैं क्या, भंवर, या इंग्लिश में बोलते हैं क्या बाबू, ठीक है। और जो हमारी करंट रहेगी इस बार, वो भी इसी तरह घूमेगा, इसलिए इसका नाम हमने क्या रख दिया है, Eddy Current. ओके, तो आइए देखते हैं Eddy Current क्या होता है, जरा आइए इसके बारे में चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। देखिए होता क्या है कि अगर हम अगर हम सपोज that यहां पर एक हम डिस्क ले लिए हैं, ध्यान देना बाबू, यहां पर हम एक डिस्क ले लिए हैं, वो डिस्क कुछ मोटाई में है, और यहां पर एक ऐसा इलेक्ट्रोमैग्नेट लगा रहे हैं, यहां पर एक इलेक्ट्रोमैग्नेट लगा दो, ओके, और यहां पर उसमें बाइंडिंग कर दो, लेकिन ध्यान रहे यहां से सिर्फ सप्लाई हमारी एसी होना चाहिए, डीसी पर Eddy Current जनरेट नहीं होता है, हो सकता है कुछ उसे कंडीशन होते हैं, ठीक, एसी दीजिए। तो जब हम इसमें एसी देंगे, आपको पता होगा कि इसमें से जब धारा इसमें फ्लो होगी आई एम्पियर की, तो इसमें से फ्लक्स उत्पन्न होंगे। अब वो फ्लक्स इस रास्ते से होते हुए इस डिस्क को पार करते हुए अपने सर्किट को क्या करेंगे, पूरा करेंगे। इस डिस्क को पार करते हुए अपने सर्किट को क्या करते हैं? पूरा करते हैं। ठीक है? इसको पार करते हुए अपने सर्किट को पूरा करेंगे। अब होता क्या है कि जब इस डिस्क को पार करेंगे, लेकिन डिस्क को जो लगाए हैं यहाँ पर डिस्क, जो आप डिस्क लगाए हैं वो डिस्क, अच्छा डिस्क किस चीज का होगा? कोई भी ले लीजिए, कोई इंसुलेटर भी हो सकता है, आ, कोई इंसुलेटर भी हो सकता है डिस्क, आ, या फिर कोई कंडक्टर भी हो सकता है, लेकिन इंसुलेटर में थोड़ा कम चांस होते हैं, Eddy Current का मान बहुत कम होता है, इसकी जो वैल्यू होती है करंट की वैल्यू बहुत कम उत्पन्न होती है, इसलिए डिस्क में आप कोशिश कीजिएगा कोई कंडक्टर लेने के लिए। क्यों होता है बताया जाएगा, ये अपने आप से उत्पन्न होता है या कहीं कहीं जबरदस्ती उत्पन्न किया जाता है। कंडक्टर में क्या क्या ले सकते हैं, कोई आयरन भी ले सकते हैं, ठीक है, कोई एल्यूमिनियम भी ले सकते हैं, कॉपर भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं, ऐसे हमारा कोई डिस्क है। तो फैराडे के नियम क्या बोले थे, किसी कॉइल से गुजरने वाले फ्लक्स में यदि परिवर्तन होता है तो उसमें ईएमएफ प्रेरित होता है, और उस ईएमएफ की वैल्यू कितनी थी जरा याद कीजिए, E equal to, E equal to कितना था, N I into D phi by, मतलब फ्लक्स में देखो ईएमएफ उत्पन्न करने के लिए फैराडे के नियम से, फैराडे के नियम से ईएमएफ उत्पन्न करने के लिए क्या-क्या जरूरी है। सबसे बड़ा जरूरी है फ्लक्स में परिवर्तन होना और साथ-साथ नंबर ऑफ टर्न्स भी होना जरूरी है। ओके, तो जो फ्लक्स इस डिस्क से गुजर रहा है वो फ्लक्स परिवर्तित है कि नहीं है बताओ। जो फाई यहां पर मिल रहा है वो चेंजिंग नेचर का है कि स्टेबल नेचर का है? वो चेंजिंग नेचर का है। वो कौन सा नेचर का है? Changing nature. Changing nature क्यों कह रहे हैं भाई? चेंजिंग नेचर इसलिए कि एसी का फ्लक्स है, धारा बढ़ेगा तो फ्लक्स बढ़ेगा, धारा घटेगा तो फ्लक्स घटेगा। इसका मतलब इससे गुजरने वाला जो फ्लक्स है वो परिवर्तित फ्लक्स है। याद रहेगा, परिवर्तित फ्लक्स है, चेंजिंग नेचर का है। ओके, अब क्या हुआ, जब चेंजिंग नेचर का फ्लक्स है तो फैराडे क्या बोले थे, किसी कॉइल से गुजरने वाले फ्लक्स में यदि परिवर्तन होता है तो उसमें एक ईएमएफ प्रेरित होगा, ईएमएफ जनरेट होगा। लेकिन बात यहां पे आ रही है कि यहां पर जो यहां पे आप देख रहे हैं उसमें तो नंबर ऑफ टर्न्स आपको दिखाई ही नहीं दे रहा होगा, कॉइल दिखाई नहीं दे रहा है। इस कॉइल की बात नहीं कर रहे हैं हम, इस डिस्क की बात कर रहे हैं सिर्फ। तो उसमें नंबर ऑफ टर्न्स आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो क्या उसमें ईएमएफ प्रेरित होगा कि नहीं होगा, बात यहां पे आ रही है। तो याद रखना एक चीज, जहां पर कोई डिस्क हो या फिर जो भी आप कोई पार्ट्स लेते हैं जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स ना दिखाई दे, वहां पर नंबर ऑफ टर्न्स एक होता है। ठीक है, कैसे? क्योंकि आप जहां से चलेंगे वहां पहुंच सकते हैं, तो नंबर ऑफ टर्न्स में भी जहां से चलते हैं वहीं पहुंच जाते हैं, मतलब नंबर ऑफ टर्न्स उसमें एक है, मतलब इसमें एन का मान आप कितना रख सकते हैं, एक रख सकते हैं।
ओके, एन का मान एक रख सकते हैं। अब चलते हैं आगे। तो देखिए क्या हुआ, तो फैराडे ने कहा था कि जब किसी कॉइल से गुजरने वाले फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो ईएमएफ जनरेट होगा। तो यहाँ भी देखिए, इस डिस्क से गुजरने वाला जो फ्लक्स है वो परिवर्तित है और उस परिवर्तन के कारण डिस्क में एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है। ऐसा समझ मेरी बात, एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है क्योंकि उसमें भी नंबर ऑफ टर्न्स एक है। ठीक, डिस्क में एक नंबर ऑफ टर्न्स माना जाएगा और उसमें क्या हुआ, ईएमएफ जनरेट हो गया और वह ईएमएफ उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें फोर्स लगाता है और उसको मूव कराता है। जब इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो एक करंट फ्लो होती है। ठीक है, अब बात ये आ रही है कि जो इसमें करंट उत्पन्न हुआ, इसमें एक करंट उत्पन्न होगा, इसमें एक करंट उत्पन्न होगा। अब जो इसके अंदर करंट उत्पन्न हुआ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि वो करंट जाए तो कहां जाए, उसके लिए कोई सर्किट तो दिखाई नहीं दे रहा है, वो डिस्क में शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है। इसलिए जो करंट उत्पन्न होता है वह उसी में, जो इसमें जो करंट उत्पन्न करेंगे, ठीक है, जो करंट इसमें उत्पन्न होता है वह इसी में ऐसे ऐसे भंवर की तरह घूमता रहता है, इसी में भंवर की तरह घूमता रहता है। इसीलिए इस करंट को हम बोलते हैं कौन सा current, Eddy current, eddy current या फिर भंवर धारा, Eddy Current या फिर हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, भंवर धारा। ठीक है, तो एग्जाम में कैसे लिखेंगे, एग्जाम में आएगा तो कैसे लिखेंगे इस चीज को। ठीक, अब एग्जाम में देखिए कैसे लिखना है। एग्जाम में अगर आएगा Eddy Current के बारे में तो पहले ये चित्र बनाएंगे इसका, ठीक, और ये तो आपको बता दिए, ये भी लिख सकते हैं आप एग्जाम में, आप इसको भी बना सकते हैं, ठीक, लेकिन उसको लिखेंगे कैसे, तो लिखना यही है कि जब किसी डिस्क से गुजरने वाले फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उसमें एक ईएमएफ उत्पन्न होता है, उस ईएमएफ को हम एडी ईएमएफ कहते हैं। वो है ईएमएफ इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाता है जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं और उनके कारण एक धारा फ्लो होती है। वह धारा उसी डिस्क में घूमती रहती है, किस तरह, भंवर की तरह, उसी डिस्क में भंवर की तरह घूमती है, इसलिए उस धारा को भंवर धारा कहते हैं। मैं लिख दे रहा हूं, मैं लिखूंगा, लेकिन आप लोगों को भी ऐसे ही लिखना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे, Eddy Current जब आएगा एग्जाम में तो लिखेंगे कि जब किसी, लिखना है, जब किसी डिस्क से, जब किसी डिस्क से गुजरने वाले, जब किसी डिस्क से गुजरने वाले फ्लक्स में परिवर्तन होता है, ध्यान दीजिएगा, परिवर्तन होता है परिवर्तन होता है तो फैराडे के नियम से, तो फैराडे के नियम से, तो फैराडे के नियम से डिस्क में, डिस्क में क्या उत्पन्न होता है बाबू? एक ईएमएफ प्रेरित होता है, ईएमएफ प्रेरित होता है। ठीक है, ऐसे लिखना है, एक ईएमएफ प्रेरित होता है। ठीक, फिर लिखेंगे इस ईएमएफ के कारण, इस ईएमएफ, इस ईएमएफ के कारण, इस ईएमएफ के कारण एक धारा उत्पन्न होती है। इस ईएमएफ के कारण एक धारा क्या होती है बाबू? उत्पन्न होती है। ओके, अभी मत लिखिएगा, ऐसे लिखिएगा जैसे लिखवा रहे हैं। एक धारा उत्पन्न होती है, ठीक है, और यह धारा, और यह धारा, यह धारा उसी में, उसी में भंवर की तरह, उसी में भंवर की तरह क्या करती है बाबू? घूमती रहती है, घूमती रहती है। ठीक है, उसे ही, उसे ही कौन धारा कहते हैं? उसे ही हम कौन धारा कहेंगे? भंवर धारा। उसे ही भंवर धारा, या फिर इंग्लिश में बोलेंगे कौन करंट? Eddy current. उसे ही Eddy Current कहा जाता है। ओके, उसे ही Eddy Current कहा जाता है। तो ऐसे एग्जाम में आपको लिखना है Eddy Current का डेफिनेशन। तो Eddy Current का डेफिनेशन याद रहेगा, कैसे उत्पन्न हुआ है ये भी याद रहेगा। देखो क्या है ना कि बहुत लोग हम देखें डिप्लोमा पास कर जाते हैं, बट उनको ये नहीं समझ में आता है कि Eddy Current होता क्या है, Eddy Current उत्पन्न कैसे होता है, डेफिनेशन क्या होता है उसका। तो याद रखिएगा Eddy Current ऐसे उत्पन्न होता है, जब किसी डिस्क से गुजरने वाले फ्लक्स में क्या होगा, परिवर्तन होगा, तो उसमें क्या उत्पन्न होगा, एक ईएमएफ उत्पन्न होगा। ठीक, और वह ईएमएफ की वजह से एक धारा उत्पन्न होगी, और वह धारा उसी में डिस्क की तरह घूमती रहती, ओ भंवर की तरह घूमती रहती है, इसलिए उस धारा को हम कौन धारा बोलते हैं, भंवर धारा कहते हैं, या फिर Eddy Current कहते हैं। ओके, तो ऐसे डेफिनेशन लिखेंगे। अभी इसके बारे में और भी है, मैं इतना लिखने के बाद आप लोग थोड़ा इसमें डेरिवेशन करेंगे इसका फार्मूले का। ओके, और उसके लिए आज इंतजार कीजिए, और इसके लिए आपको कल बताया जाएगा, टाइम हो गया है तो कल के लिए थोड़ा इंतजार कीजिए। ओके, लेकिन भंवर धारा को ऐसे जरूर याद रखिएगा कि भंवर धारा होता क्या है। Okay, okay, tata, bye bye, thank you.